तोडेज टोपिक इस सक्सेस एंड फेलियर ओफ क्लासिकल फ्री लेक्टरोन थेयरी जिसकों ड्रीउड लॉरेंच थेयरी या फ्री उलेक्टरोन गैस मॉडल के नाम से भी जानते हैं तो आएज सबसे पहले इसकी सक्सेस को डिस्कस करते हैं इन नंबर वान इस इटकूड एक्सप्लेइन दा इलेक्टrichten कंड़क्टिविटी ओफ मेटलस नमघर टूइज इड कूड एक्सप्लेइन दा thermal conductivity of metals number three point पर आने से पहले मैं थोड़ा से explain करूँगा आपको free electron theory ने क्या assume किया कि metals में जो valence electron होते हैं they are termed as free electrons और वो free electrons they will behave like atoms or molecule of a perfect gas और उनका motion कैसा होगा motion their motion is random हम लेकिन electric field जब apply करेंगे हम तो electric field apply करने की वज़े से जो electron होगे they will get accelerated जब acceleration होगी उनकी तो indefinite acceleration को रोकने के लिए ताकि उनकी acceleration जो है वो indefinite नहों जाए उसको रोकने के लिए क्या assume किया यहाँ पे कि electron का collision हो रहा है positive ions के साथ जो metal में positive ions है fix positive iron है उनके साथ इनका collision होगा कैसा collision होगा elastic elastic collision होगा उसकी वजह से क्या होगा इसमें जो current produce होगा that will be steady current और वो steady current जो होगा that will be directly proportional to voltage applied या field applied जो electric field हमने apply किया उसके directly proportional होगा जो current होगा तो यहां से जो वी आएगा आपका वी शुड़ भी आई यार ओम्सला को यहां follow करेगा ओके सो थार्ड इसका point है इट कुड़ कि वेरिफाइब कि वेरिफाइब ओम्सला कि वेरिफाइब आई की जोच वेरिफाइब यह थे वेरिफाइब जोच कि वेरिफारिफाइब खार्ड इसक्वाइब आई enc shirt सेमी क्वांटी टेटिवली अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं अगर मेटल के ऊपर कोई इलेक्ट्रोमेगनेटिक रेडिशन इंसिडेंट करते हैं जैसे लाइट को इंसिडेंट करते हैं तो लाइट जो क्या करेगी देट अब क्यों होगा इसका मतलब क्या है कि जो लाइट हमने इंसिडेंट की थी वो सारी की सारी लाइट जो है वो इलेक्ट्रोंस ने एब्जॉर्ब कर ली ओसिलेशन के लिए ओके तो इसका मतलब क्या हो गया जो मैटल जो है डेट विल अपियर ओपैक सो इट कुड एक्स्प्लेइन दा ओपैसिटी ओफ मैटल्स जो रेडियेशन है वो एब्जॉर्ब हो जाएंगी तो मैटल जो है वो ओपैक है उसमें से लाइट पास नहीं कर पाएगी प्रोस नहीं कर पाएगी इसलिए उसको कहा है ओपैक अब मैटल्स में जो लाइट अनर्जी एब्जॉर्ब हुई थी जिससे ओसिलेशन सेट अप हुई थी इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट्रोंज हैं वो एक्साइटेड स्टेट में हैं जो वो अपनी इनिशियल स्टेट में आएंगे नॉर्मल स्टेट में आएंगे तो क्या होगा जो लाइट यहां एब्जॉर्ब की थी वो लाइट यहां वो रिलीज कर देंगे एमिट कर देंगे लाइट एमिट होगी लाइट एनर्जी और वो जो उसने लाइट एब्जॉर्ब की थी सारी सारी वो यहां एमिट होगी अब वो लाइट जो एमिट होगी डैट विल बी अल डिरेक्शन लेकिन जो सर्फेस की तरफ होगी मैटल की वहां से वो लाइट बहार आजेगी जो स इस केस में जो होगा जो मैटल जो होगा देट विल रिफ्लेक्ट बैक एनर्जी तो इट कूद एक्स्प्लेइन दम मेटैलिक लस्टर मेटैलिक लस्टर को एक्स्प्लेइन कर पाया था तो यहां से हम एक बार गोंड्रू हो जाते हैं यह सारी सक्सव Trigger को एक्स्प्लेइन कर पाया था मेटल्स की फर्म ध्र? सेमी कौंटिटियू लोरेंज नमबर में कुछ टिस्प्लेश आई थी जो quantum concept गा के बाद में explain की थी यह इसकी limitation में भी आएगा it could explain the opacity of metals it could explain the metallic luster यह दोनों properties जो है यह optical properties में आती है optical property so it could also explain the optical properties of metals तो यह सारी success थी free electron theory की classical theory of free electron अब हम आ जाते हैं इसकी failure and limitations पे so first one is it could not explain the discrepancy in theoretical and experimental value of electronic specific heat जो electronic specific heat की observed or predicted values थी उन दोनों में जो discrepancy थी उन दोनों में जो mismatch था उसको यह theory explain नहीं कर पाई थी according to classical theory each electron has magnetic moment associated with its spin magnetic moment associated है spin के साथ तो उसके coding susceptibility of paramagnetic materials is inversely proportional to temperature लेकिन experimentally paramagnetism of metals is independent of temperature तो यह इसकी second drawback होगी third limitation है के classical theory could not explain why some metals like copper and silver have higher conductivity जो कुछ metals है copper silver उनकी conductivity बहुत ज्यादा होती है तो classical theory of free electron उनको explain नहीं कर पाया था कि ऐसा क्यों होता है also it could not explain the conductivity of semiconductors and insulators semiconductor और insulator के case में conductivity कितनी होती है यह नहीं बता पाया था next limitation है इसकी the concept of photoelectric effect, Compton effect and black body radiation cannot be explained on the basis of this theory क्योंकि यह तीनों effect जो है quantum theory से explain होते है next limitation है इसकी discrepancy in estimation of Lawrence number जो wildman fringe ला लिया था हमने वहां से जो ratio of thermal conductivity to electrical conductivity आया था वहां से हमारा proportionality constant आया था L तो वह L होता है 3 kb square upon 2 e square उसकी value according to wildman fringe ला यह आई थी है हमारे पास 1.11 into 10s power minus 8 watt ohm per kelvin square लेकिन experimental इसकी value है 2.44 into 10s power minus 8 watt ohm per kelvin square तो यह इसकी drawback है कि discrepancy क्यों आई थी यह explain नहीं कर पाया था next point is temperature dependence of electrical conductivity is not in agreement with experimental value classical free electron theory के according sigma electrical conductivity हो होता है हमारा n e square tau upon m और यहां पर tau जो है वो tau is relaxation time and this is mean free path lambda upon velocity v तो यहां put कर देंगे हम this implies sigma equal to n e square lambda upon m v okay हमें पता है half m v square equal to 3 by 2 kb into t यह सारा हम classical theory of free electron में discuss कर चुकी हैं तो यहां से v this implies v equal to under root 3 kb t upon m अब यहां से हम कह सकते हैं कि v जो है हमारा this is directly proportional to square root of t अब इस relation से और यहां से अगर हम देखें sigma तो sigma is inversely proportional to v तो यहां से sigma will be inversely proportional to root t ओके लेकिन experimentally सिग्मा जो है that is inversely proportional to t अब यह जो discrepancy जो dependence of electrical conductivity on temperature यह जो लास्ट and failure of classical free electron theory thank you